हेलो दोस्तों, Indian railway Jaynagar Jogbani Jhanjharpur के अलावे उत्तर बिहार के कई सारे रेलवे स्टेशनों से नई नई ट्रेनें चलाने वाली है, जिसे आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों का शिकायत ये है कि ये जो Jogbani और Jaynagar से ट्रेन चलाई गई है, इसका टाइम टेबल सही नहीं है। इसके अलावा भी कई सारी शिकायतें आ रही है। तो चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में कि क्या सब इन ट्रेनों में समस्याएँ हैं। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि इन दोनों ट्रेनों का टाइम टेबल क्या है। बात करें Jaynagar रक्सौल पैसेंजर ट्रेन की, तो ये Jaynagar से सुबह में तीन पैंतालीस में खुलेगी, पाँच पंद्रह में दरभंगा पहुंचेगी और नौ बज के तीस मिनट में रक्सौल। वहीं रिटर्निंग की बात करें तो ये ट्रेन रक्सौल से शाम में छः बज के चालीस मिनट में खुलेगी, दरभंगा बारह बजे के आसपास पहुंचेगी और Jaynagar ढाई बजे। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इसका टाइम टेबल कितना ज़्यादा अजीब दिया गया है। Jaynagar से सुबह में दिया गया है, जबकि Jaynagar से ऑलरेडी सुबह में कई सारी ट्रेनें हैं। इसमें बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि Jaynagar से जो सुबह में और सभी ट्रेनें चलती है वो दूसरा रूट के लिए है, ना कि रक्सौल के लिए। ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन बहुत सारे लोग दरभंगा तरफ जाना चाहते हैं ज़्यादातर, जिसके लिए ऑलरेडी पहले से काफ़ी ट्रेनें हैं। इसके अलावा इसका टाइम टेबल और भी सही किया जा सकता है और इसका रिटर्निंग का भी आप टाइम टेबल देखिएगा तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अजीब दिया गया है। बारह बजे रात में है दरभंगा में, ढाई बजे है Jaynagar में, जबकि इतना रात में जल्दी कोई यात्रा नहीं करना चाहता है क्योंकि ये सुरक्षित नहीं माना जाता है। वहीं बात करें Jogbani रक्सौल एक्सप्रेस की, तो इसका भी टाइम टेबल कुछ खास नहीं है। ये ट्रेन रक्सौल से बारह बज के चालीस मिनट में दोपहर में खुलेगी और रात के दस बज के तीस मिनट में पहुंचेगी Jogbani, जो कि रात हो जाता है, इसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ये फिर भी चल सकता है। लेकिन वहीं पर अगर आप इसके रिटर्निंग का देखिएगा तो वो बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ दिया है। ये ट्रेन Jogbani से रात के ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट लगभग बारह बजे खुलेगी और Jhanjharpur सुबह में चार बजे आएगी, जो कि थोड़ा सा सही हो भी सकता है, लेकिन Jogbani से जो लोग यात्रा करेंगे उसके लिए बहुत ही ज़्यादा कठिन यात्रा होगी। इतने रात में बारह एक बजे रात में कौन यात्रा करता है। और फिर सुबह में ये ट्रेन ग्यारह बज के पंद्रह मिनट में रक्सौल पहुँच जाएगी। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि इन सभी ट्रेनों का टाइम टेबल कितना ज़्यादा अजीब दिया गया है, रात में दिया गया है या फिर सुबह में दिया गया है, जो कि मतलब अनकंफर्टेबल होता है यात्रियों के लिए। ज़्यादा सुबह में भी देना थोड़ा अजीब हो जाता है, लेकिन सुबह का तो चल भी सकता है, लेकिन जो रात में आता है बारह एक दो बजे वो बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ है। इसीलिए बहुत सारे लोग मांग कर रहे हैं कि इसका टाइम टेबल बदला जाए। इसके अलावा जितने भी ट्रेन है उसको रक्सौल से चलाया जा रहा है, जबकि रक्सौल से उतना ज़्यादा डिमांड है भी नहीं, और अगर चलाना ही है तो रक्सौल के रास्ते थोड़ा और आगे गोरखपुर, दिल्ली, अयोध्या तक के लिए चलाया जाए, जिससे कि उसमें और भी लोग लंबी यात्रा कर सके। तो बहुत सारे लोगों की यही मांग है और यही शिकायत है। तो आपका क्या सोचना है इन सभी चीज़ों के बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।